Hello and welcome to all of you, myself Deepak Dewangan. आज मैं आपके सामने एक और नए वीडियो के साथ पेश हूँ, जिसमें आज हम लोग पढ़ने वाले हैं इसमें जैव विकास के सिद्धांत, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं theories ऑफ ऑर्गेनिक evolution. तो आज हम इसमें देखेंगे ऑर्गेनिक evolution की थ्योरियों के बारे में देखने वाले हैं कि कैसे इसमें अलग-अलग थ्योरियाँ आए। जैसे कि इस पृथ्वी पर अलग-अलग जीवों का विकास जब हुआ है तो उस विकास के क्रम को समझने के लिए कुछ थ्योरियाँ हमारे पास या कुछ सिद्धांत हमारे पास आए थे, जिसके थ्रू उसको समझाया गया था कि कैसे जीवों से जो है मतलब एक जीव से दूसरे जीव के विकास इसमें हुआ है और कैसे इसमें से अधिक उपयोग होने वाले अंग और ये पृथ्वी पर रहने वाले जीव जो है कैसे वो अभी रह पाते हैं। जैसे कि डायनासोर वगैरह है, अभी फ़िलहाल की स्थिति में जो है वो नहीं पाए जाते हैं, पहले की स्थिति में जो है पाए जाते थे, तो वो जो है अब विलुप्त क्यों हो गया। और कुछ ऐसे हमारे पास जानवर और है जो कि विलुप्त के कगार पर हैं और कुछ विलुप्त भी इसमें हो चुके हैं, तो वो क्यों होने लगा है, इन सब की चीज़ों के बारे में हम इसमें थ्योरियों में समझने वाले हैं। तो आज की इस वीडियो में हम समझेंगे कि लैमार्कवाद क्या होते हैं या lamarckism क्या होते हैं, इसमें इन्होंने जो है क्या थ्योरी दिया था, क्या इसका जो है सिद्धांत था, क्या इन्होंने जो है अपना एक्सपेरिमेंट किया था, क्या उन्होंने ऑब्जर्व किया था, इन सारे चीज़ों को हम इसमें हम लोग समझने वाले हैं। तो आज की इस वीडियो को जो है बिना स्किप के अंतिम तक देखते रहिए ताकि आपको अच्छे से समझ में आ सके। तो चलिए शुरू करते हैं इसके lamarckism के बारे में। तो सबसे पहले हम इसका जो है इंट्रोडक्शन देख लेते हैं, इसका जीवनी देख लेते हैं कि जो है lamarckism जो है कहाँ से आया है। lamarckism का अर्थ होता है कि साइंटिस्ट थे हमारे पास जिसका नाम था जीन बैप्टिस्ट डी lamarck, सन 1774 से 1829 के बीच इन्होंने जो है आपका जैव विकास परिकल्पना का पहला सिद्धांत प्रस्तुत किया, जो कि आपका सन 1809 में था। उनकी पुस्तक जो कि फिलोसॉफिक जूलॉजिक में छपा था, ठीक है, फिलोसॉफिक जूलॉजिक में छपा था, ठीक है, किसका, Baptiste de Jean Baptiste de Lamarck का एक बुक छपा था जिसका नाम था फिलोसॉफिक जूलॉजिक। इसमें छपा है lamarckism या लैमार्कवाद के बारे में। और ये सबसे पहला हाँ, एक सिद्धांत था जिसकी जैव विकास को यानी कि ऑर्गेनिक evolution कैसा हुआ होगा इसको जो है समझने का सबसे पहला सिद्धांत के रूप में हमारे पास आया था, ठीक है। और इसीलिए इसको जो है आपका lamarck का सिद्धांत के नाम से भी इसको जाना जाता है, ठीक है, lamarck के सिद्धांत के नाम से इसको जानते हैं और यहीं से इसका नाम जो है lamarckism जो है पड़ा है। अब जो lamarckism है उसके सिद्धांत के अनुसार क्या बोलता है देखते हैं। इस सिद्धांत को जो उपार्जित लक्षणों की वंशागतिकी के नाम से इसको जाना जाता है, के सिद्धांत के नाम से इसको जानते हैं। इसका इंग्लिश में बोले हम लोग हम लोग तो इसको theory of inheritance of acquired characters के नाम से इसको जो है वो जाना जाता है।
और इस सिद्धांत के अनुसार क्या बोलते हैं, लैमार्क के सिद्धांत के अंतर्गत जो है चार धारणाएं आती है। इसमें चार उसने जो है धारणाएं दिया था। क्या उसमें धारणाएं होती हैं इसको अभी यहाँ पर हम लोग समझते हैं। धारणाओं क्या है। धारणा नंबर एक, इसमें देखते हैं प्राणियों या सजीवों के शरीर में तथा उनके अंगों में निरंतर वृद्धि करने की प्रवृत्ति या आकार में बड़े होने की प्रवृत्ति जो है जीवन के आंतरिक बलों के कारण निरंतर पाई जाती है। तो इसमें क्या है, इंटरनल इन्फोर्समेंट, यानी कि इंटरनल जो है फोर्स इसमें जो है लग रहा है, ठीक है। तो जो है जितने भी हमारे पास प्राणी होते हैं, जितने भी सजीव प्राणी हमारे पास पाए जाते हैं, उसके शरीर के आंतरिक अंगों में, आंतरिक अंगों में जो है वो आ, मतलब उसके जो ऑर्गन है उसमें लगातार वृद्धि करने की जो है क्षमता पाई जाती है, यानी कि निरंतर उसमें वृद्धि करने की क्षमता उसमें जो है वो होती है, चाहे वो जो है वो आकार में हो या जो उसके साइज में हो, निरंतर बड़े होने की प्रवृत्तियाँ उसमें जो है वो पाई जाती है। और वो किसके कारण होता है, आंतरिक बलों के कारण जो है निरंतर इसमें जो है वो पाया जाता है, ऐसा उन्होंने कहा। दूसरा इसमें देखते हैं तो जीवों के शरीर में नए अंगों की उत्पत्ति, जीवों के शरीर में नए अंगों की उत्पत्ति। अब ये कैसे होगा, तो देखिए यहाँ पर नई आवश्यकताओं एवं जो है नई गतियों के परिणाम फलस्वरूप होती है, जो शरीर में इस आवश्यकताओं को आरंभ या प्रारंभ करने एवं जो है बनाए रखने की प्रवृत्ति को बनाए रखती है, ठीक है। तो क्या बोला यहाँ पर देखो, नए जीवों के जो जीव हमारे पास पाते हैं तो जीवों के शरीर में नए अंगों की जो है उत्पत्ति, जैसे कि बहुत सारे एनिमल्स हमारे पास इस पृथ्वी पर है, तो उनमें जो है पहले कुछ में जो है पैर होते थे, तो धीरे धीरे उन्होंने पैर का इस्तेमाल करना जो है पूरी तरह से बंद कर दिया। तो पैर का इस्तेमाल पूरी तरह से बंद होने से जो है उसमें क्या हो गया, वो जो है पैर वहाँ से विलुप्त हो गया। या कुछ ऐसे जीव भी थे जिन्होंने जो है जिनके पास वो ऑर्गन नहीं था, फिर भी उन्होंने जो है उसका कोशिश करने लगे कि वो हमारे पास ऑर्गन हो या उसका जो है इस्तेमाल करने लगे। जैसे आप लोगों को अफ्रीका, यूट्यूब वगैरह में बहुत सारे आते हैं, अफ्रीकी देश जो रहते हैं वहाँ पर अपने जो लिप्स होते हैं, लोअर लिप होता है, यानी कि नीचे का जो ओंठ रहता है उसमें एक जो है छल्लेनुमा स्ट्रक्चर को पहना कर रख लेते हैं। इससे क्या होगा, उसका ओंठ जो है बहुत ज़्यादा फैल जाता है। तो वो क्या है, अपने आप को जो है एक ढालने की प्रवृत्ति उसमें कर रहा है, है ना। पहले जो है वो अपने आप को बदसूरत बनाने के लिए उसको करते थे, लेकिन अब होने क्या लगा है, वो जो है प्रचलन में आ गया है, उसका जो एक प्रकार का संस्कृति में जो है वो चालू हो गया है। अब देखो तीसरा नंबर यहाँ पर क्या बोला है, जंतुओं के किसी अंग का निरंतर प्रयोग करने से वह अंग प्रयोग में जो है अनुपात में बड़ा एवं जो है शक्तिशाली हो जाता है, जबकि किसी अंग का उपयोग नहीं करने से वह अंग धीरे धीरे जो है वो निष्क्रिय होकर जो समाप्त हो जाते हैं। और लैमार्क ने उपयोग और अनुपयोग की धारणा को कहा, यानी कि यूज एंड डिसयूज को जो है इन्होंने दिया। मतलब कि सीधा सा बात यह है कि जिस अंग का उपयोग जो है अगर आप अधिक करते हो तो वो अंग जो है वो अधिक से अधिक काम उसमें करेगा। जैसे कि राइट हैंड वाले जो है, है ना, जिनका जो है राइट हैंड जो है ज़्यादा काम करता है तो उसका राइट हैंड जो है स्ट्रांग होता है लेफ्ट हैंड की अपेक्षा। और कुछ जो लेफ्टी लोग होते हैं तो लेफ्टी लोगों का जो है लेफ्ट हैंड जो रहता है वो ज़्यादा उपयोग में रहता है। किसी भी काम को अगर उनको करना है तो वो जो है लेफ्ट हैंड से ही ज़्यादा करते हैं, तो वो जो है उनका लेफ्ट हैंड जो है ज़्यादा मजबूत रहता है। जैसे कि मेरा ही बात ले लो, मैं लेफ्टी हूँ तो मेरा जो लेफ्ट हैंड है वो ज़्यादा ज़्यादा इस्तेमाल होता है, ज़्यादा यूज़ होता है बजाय मेरे राइट हैंड के, ठीक है। मैं सिर्फ अपना जो राइट हैंड है वो खाने वाने के लिए जो है इस्तेमाल करता हूँ और जो है लेफ्ट हैंड की सहायता के लिए इस्तेमाल करता हूँ। और बाकी जितने भी जैसे कि लिखने का हो गया या किसी चीज़ को काटने का हो गया, कुछ भी अगर करने का, किसी चीज़ को पकड़ने का भी काम हुआ तो मैं जो अधिकतर मेरा लेफ्ट हैंड ही इसमें काम करता है, ठीक है। तो मेरा जो लेफ्ट हैंड है थोड़ा सा ज़्यादा स्ट्रांग है राइट हैंड के अपेक्षा। फिर उसके बाद चौथा इसमें धारणा क्या था, देखो किसी प्राणी में वातावरण के अनुसार या वातावरण के परिवर्तन के अनुसार रूपांतरण होते रहते हैं, ठीक है। वातावरण के अनुसार या वातावरण के साथ साथ इसमें जो है वो क्या होने लगता है, अपने आप को रूपांतरित करने जो है लगते हैं। यदि यह रूपांतरण नर एवं मादा दोनों में पैतृकों में पाए जाते हैं तो यह रूपांतरण संतान में भी पहुंच जाती है। एग्जाम्पल के तौर पर अगर हम इसमें ले तो हम इसमें ले सकते जैसे कि मेल जिराफ हो गया और फीमेल जिराफ हो गया, ठीक है। मेल जिराफ हो गया और फीमेल जिराफ, क्योंकि इसमें जिराफ का ही हम लोग एग्जांपल इसमें देख सकते हैं, अभी हम जिराफ का एग्जांपल लेके इसमें भी समझेंगे, ठीक है। तो मेल जिराफ और फीमेल जिराफ, तो मेल अगर जिराफ जो है उसका गर्दन, उसकी जो गर्दन है वो अगर वो बड़ा हो गया है, गर्दन उसके जो है बड़ा हो गया है और उसके जो अगला पैर है वो भी कुछ हद तक जो है इसमें बड़ा हो गया है, लेकिन पीछे का जो पैर है वो छोटा है। उस तरह से अगर हम फीमेल जिराफ को लें तो फीमेल जिराफ को अगर हम यहाँ पर लें तो उसका गर्दन की आकृति जो है वो छोटा है, ठीक है। वो जो है पहले जैसा, मतलब पहले की तरह अभी जैसा बड़ा नहीं हुआ है, उसका आगे का पैर भी पहले जैसा जो है वो है, अभी की तरह बड़ा नहीं हुआ है। तो इनके बीच भी अगर फ्यूज़न अगर होता है तो वो जो वहाँ जो नया जिराफ आएगा उसमें वो लक्षण जो है वो जाने का चांसेस बहुत कम रहेगा, आधे के बराबर उसमें रहेगा। तो इसमें अगर वो परिवर्तन हो रहा है तो नर एवं मादा दोनों में अगर परिवर्तन होता है तो उसके पेरेंट्स में वो जो है वो जाएगा ही जाएगा, है ना। और इन रूपांतरणों को जो है संतति में जाते हैं उसको बोलते हैं आपका उपार्जित लक्षणों की वंशागति के नाम से इसको जो है जाना जाता है। तो आप लोग इसमें समझ गए होंगे उपार्जित लक्षणों की वंशागति की क्या होता है। देखो यानी कि पेरेंट जो है वो रूपांतरित हो गया है, ठीक है, पेरेंट जो है रूपांतरित हो गया है। तो पेरेंट के रूपांतरित होने के बाद उसका जो अगला पीढ़ी जो आएगा वो भी उसमें उसके लक्षण को धारित कर किए हुए आते हैं, रूपांतरित लक्षण को धारण किए हुए आते हैं, ना कि वो जो है वो आपके पुराने वाले। जैसे कि अगर हम बात करें तो अगर आपके दादा दादी हैं तो अगर आपके दादा दादी का जो आंखों का रंग है वो काला है, ठीक है, आंखों का रंग जो है वो काला है दादा दादी के, ठीक, दादा दादी के जो है आंखों का रंग पूरी तरह से इसमें काला है। लेकिन आपके जो पेरेंट्स हैं, आपके जो पेरेंट्स हैं उनके जो है आपके पिता का जो आंखों का रंग है वो भूरा है, पिता का जो है आंखों का रंग जो है वो भूरा है। उस तरह से जो आपके मम्मी का भी आंखों का रंग जो है वो क्या है, वो भूरा है। तो हंड्रेड परसेंट ये होगा कि जो आप होंगे वो आपकी आंखों का रंग भी क्या होगा, वो भूरा रहेगा। लेकिन आपके जो दादा दादी हैं उनके आंखों का रंग कैसा है, वो काला है। आपके जो पेरेंट्स उसका जो है क्या है, भूरा है, तो आप में भी भूरा हुआ। तो यही हुआ उपार्जित लक्षणों की वंशागति की, जो पहले हमारे पेरेंट्स में नहीं थे लेकिन अभी के जो है उसमें वो उपस्थित है, तो आगे जाकर वो भी उसमें वो चलते हुए निरंतर इसमें बना हुआ इसमें रहेगा। ठीक है, अब देखते हैं यहाँ पर हम इसमें आगे इसमें देखेंगे। देखो यहाँ पर लिखे हैं उपयुक्त में तीन और चार क्रम की धारणा के नियम प्रमुख है, जो लैमार्क के आपका द्विविकास संबंधी सिद्धांतों को जो है दर्शाती है और यह सिद्धांत निम्नलिखित तथ्यों या धारणाओं पर इसमें जो है वो आधारित है। तो क्या क्या इसमें धारणाओं पर आधारित है, तो देखो यहाँ पर देखो यहाँ इसमें लिखा है बड़े होने की प्रवृत्ति। ठीक है, तो यहाँ पर लिखा है tendency to increase in size. ठीक है, तो जीव शरीर और उसके अंग निरंतर बड़े होने के जो इसमें प्रवृत्ति अधिक होती है, इसमें जो है वो पाई जाती है। ठीक है, जो कि जैव विकास का प्रमुख कारण है, क्योंकि जो है हमारे जो अंग होते हैं जब हम छोटे होते हैं तो छोटा होता है, जैसे जैसे हमारी जो एज है वो बढ़ते जाता है तो हमारे ऑर्गन्स भी इसमें जो है बढ़ते हुए इसमें जाते हैं। अब देखो दूसरा इसमें क्या बोला है, वातावरण का सीधा प्रभाव। तो वातावरण का क्या इसमें इफेक्ट होता है, तो effect direct effect of environment. तो इन्वायरमेंट का क्या इसमें इफेक्ट होता है, देखो यहाँ पर वातावरण का सीधा प्रभाव जीवों की आदतों, स्वभावों और जो है जीवन रीतियों पर पड़ता है। वातावरण के परिवर्तन के साथ ही इनमें भी परिवर्तन जो है होते हैं और साथ ही उनकी रचना तथा शरीर के गठन भी प्रभावित होता है, जिससे कुछ अंग अधिक उपयोगी हो जाते हैं और कुछ जो है इसमें कम उपयोगी हो जाते हैं। जैसे कि वातावरण यहाँ पर लिखा गया है, वातावरण में अगर मिट्टी, भोजन और तापक्रम आदि में होने वाले परिवर्तन पौधों में प्रत्यक्ष रूप से एवं जो है प्राणियों में अप्रत्यक्ष रूप से जो है इसमें प्रभावित वो करते हैं। और वातावरण के परिवर्तन से नवीन आवश्यकताएं होती है और आवश्यकताओं से नई नई आदतें इसमें जो है उत्पन्न होती है। जैसे कि अगर हम यहीं की बात कर लें कि जो साउथ साउथ इंडिया ले ले या ईस्ट इंडिया ले ले, हम लोग इधर वाले है ना, तो साउथ का ले ले या ईस्ट ले ले या नॉर्थ वाले ले ले, तो अगर हमारे जो क्लाइमेट है अगर उसमें चेंज होता है, जैसे कि अगर साउथ वाले किसी पर्सन को जो है अगर आपको बोल दिया जाए आप जो है कश्मीर में जाकर आप रहो, तो कश्मीर का एटमॉस्फेयर और साउथ इंडियन का जो एटमॉस्फेयर है वो बहुत ही ज़्यादा इसमें डिफरेंस आपको देखने को मिलता है। कश्मीर में जो है ठंडक अधिक पड़ती है और साउथ में ऐसा केस नहीं होता है। तो अगर वहाँ पर जाकर रहेंगे तो उसका जो शरीर है वो उसमें चमक आ जाएगा। क्यों? क्योंकि वहाँ का जो एटमॉस्फेयर है वो थोड़ा सा जो ठंडक है, तो ठंडक होने के कारण उसके शरीर में भी बहुत सारे इसमें परिवर्तन होना उसमें जो है वो शुरू हो जाएगा। तो यह है इसमें वातावरण का सीधा प्रभाव। जैसे जैसे वातावरण चेंज होते जाएगा वैसे वैसे ही उसमें जो है वो जीवों में भी उसकी आदतें भी उसमें चेंज होने लगता है। फिर उसके बाद बोलते हैं नीड्स देखेंगे इसमें आवश्यकताएं। तो देखो देखो जैसे जैसे वातावरण में परिवर्तन होता है नई आवश्यकताएं उसमें उत्पन्न होती है। तो जैसे कभी बारिश का टाइम है तो बारिश के टाइम में हम लोग जो छाता लेकर कहीं पे या रेन कोट लेकर कहीं पर निकल, लेकिन गर्मी के दिन में हम छाता लेकर तो निकल, लेकिन रेन कोट पहनकर कोई नहीं निकलता है। उस तरह से सर्दी के दिन में हम लोग जो है जैकेट स्वेटर का इस्तेमाल करते हैं, तो गर्मी के दिन में या बारिश के दिन में कोई इसका इस्तेमाल नहीं करते हैं। तो जैसे जैसे वहाँ पर क्या होगा, आवश्यकताएं हमारी जो है वो बढ़ते जाएगा, तो वैसे वैसे इसमें जो है चेंजेस इसमें आते जाता है, ठीक है। और उसी तरह से यहाँ पर जो है कुछ एग्जाम्पल भी इसमें दिए गए हैं। तो देखो यहाँ पर उदाहरण के तौर पर जो है इसमें बगुले में गर्दन लंबा होना, बतख के पश्चपाद में उंगलियों के बीच जो है जाल का बनना, ये भी इसमें जो है उसकी आवश्यकता है, ठीक है। ये भी उसमें क्या है, उसकी आवश्यकता है। जैसे कि बगुला होता है उसका गर्दन जो है लंबा होता है और बतख के जो पाद होते हैं मतलब पैर होते हैं वो जालीनुमा होता है, ताकि वो जो है पानी में अच्छे से उसमें वो तैर सके, ठीक है। लेकिन बगुले के में नहीं होता है ऐसा। अब देखो यहाँ पर लिखा है इसमें अंगों के कम या अधिक उपयोग होने का प्रभाव, ठीक है। तो अंगों के कम और अधिक उपयोग होने के प्रभाव वही है कि मैंने आप लोगों को पहले बताया था कि अंग, जो भी अंग जो है ज़्यादा ज़्यादा इसका इस्तेमाल होगा वो जो है अधिक शक्तिशाली रहेगा और पीढ़ी दर पीढ़ी बना हुआ रहेगा। लेकिन जो अंग का इस्तेमाल हम करना बंद कर देंगे या बहुत कम करेंगे तो वो जो है धीरे धीरे जो है डिसयूज़ होना चाहिए इसमें वो शुरू होने लगता है, ठीक है। उसी तरह से इसमें जो है वो एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पर इसमें दिया, देखो यहाँ पर लिखा है पक्षियों के अग्रभुजाएं अधिक उपयोग में होने के कारण जो है ये पंख में परिवर्तित हो गई तथा वेल के जो है पश्च भुजाएं एवं सर्पों के जो है दोनों अग्र एवं पश्च भुजाएं उपयोग में नहीं होने के कारण जो है वो विलुप्त हो गए। पहले जो है सर्पों के अंदर भी आपके पैर पाया जाता है, लेकिन उस पैर का इस्तेमाल करना बिल्कुल भी छोड़ दिए, इसी कारण से उसका जो पैर है वो पूरी तरह से इसमें विलुप्त हो गया है, वेस्टिजियल के रूप में जो है वो रह गया है, ठीक है। अब उसके बाद देखते हैं यहाँ पर प्रतियोगिता, कंपटीशन, कंपटीशन का ही जमाना है तो कंपटीशन तो इसमें होगा। तो लैमार्क के अनुसार निम्न श्रेणी के प्राणियों में छोटे आकार के प्राणियों में शीघ्र गुणन एवं जो है अधिक संतान उत्पत्ति की क्षमता पाई जाती है। इसके विपरीत बड़े प्राणियों में जो है गुणन एवं जो है संतान उत्पत्ति की उत्पत्ति की क्षमता जो है कम होती है। पर इस प्र, इस पृथ्वी पर जनसंख्या समूह या जो है भीड़ से बचाने के लिए सभी जीवों में संतुलन बनाए रखने के लिए विभिन्न प्रकार के प्रतियोगिताओं या संघर्ष इसमें जो है पाए जाते हैं। देखिए छोटे जीव होते हैं तो छोटे जीवों में जो है प्रजनन क्षमता बहुत ज़्यादा होती है बड़े जीवों की अपेक्षा, लेकिन पूरे के पूरे तो जीवित नहीं रह सकते, वो जो है वो कुछ ना कुछ वहाँ से वो खत्म हो जाते हैं और इस पृथ्वी पर जितना ही उतना ही जीव रहते हैं जितनी उसकी जो है नेचर ने उसको जो है रखता है, जितनी उसकी जो है आवश्यकताएं होती है। फिर उसके बाद देखो यहाँ पर लिखा है उपार्जित लक्षणों की वंशागतिकी। तो देखो यहाँ पर जीव के जीवन काल में वातावरण के प्रभाव से अथवा अंगों के कम अथवा अधिक उपयोग से शरीर में जो परिवर्तन हो जाते हैं उन्हें उपार्जित लक्षणों कहते हैं, उपार्जित लक्षण कहते हैं। यानी कि जो अंग जो है उप-, अधिक उपयोग होने से या उसकी आवश्यकता होने से या जो उसकी आवश्यकता नहीं होने से जो उसमें परिवर्तन होगा वही परिवर्तन जो है क्या क्या कहलाएगा, उपार्जित लक्षणों की वंशागतिकी कहते हैं। और देखो यहाँ पर लिखा है लक्षण वंशानुगत होते हैं तथा संतानों में पीढ़ी दर पीढ़ी जो है पहुंचते हैं तथा इसमें कई पीढ़ियों के बाद स्थायी होकर जो है नवीन जातियों की उत्पत्ति इसमें जो है वो होते हैं। जैसे हमको बोला जाता है हम इंसानों को कि हमारा जो विकास है बंदर से हुआ है, लेकिन ये जो है गलत है, बंदर से नहीं हुआ, बंदर के जैसों से हुआ है, ठीक है, बंदर से नहीं हुआ। अगर बंदर से हुआ रहता तो अभी जो बंदर है वो क्यों परिवर्तित नहीं हुआ या कुछ ना कुछ उसमें चेंजेस हमारे पास दिखता, लेकिन वो ऐसा नहीं दिखते हैं। तो बंदरों के जैसे ही से उसमें हुआ है। तो लगातार जब उसमें परिवर्तन होता है तो परिवर्तन होने के बाद जो है वो पूरी तरह जब परिवर्तित हो जाएगा तो वो स्थायी हो जाते हैं। जैसे कि हम बोलते हैं हमें पहले पूंछ हुआ करते थे, तो पूंछ जो है हमने पूंछ के इस्तेमाल करना पूरी तरह से बंद कर दिया, तो पूंछ के इस्तेमाल हमने पूरी तरह से बंद कर दिया। फिर धीरे धीरे क्या होने लगा, रिड्यूस होने लगा, वो कम होने लगा, मतलब कि वो तो है गायब होने लगे, अब पूरी तरह से वो गायब हो गया। अब हमारे पास एक वेस्टिजियल रूप में है वो हमारे शरीर में, तो वो जो है वो एक पूरी तरह से स्थायी हो गया। स्थायी होकर जो है वो लगातार पीढ़ी दर पीढ़ी चलता जा रहा है। अभी जो जितने भी संतानोत्पत्ति हो रही है उसमें किसी में भी पूंछ नहीं पाए जाते हैं। तो ये क्यों हुआ है, इसमें उपार्जित लक्षणों की वंशागतिकी के कारण इसमें जो है देखने को आपको मिला है। अब उसके बाद आएगा हमारे पास, देखो यहाँ पर संकरण देखते हैं। तो संकरण बोलते हैं यदि ऐसी संतान जिन्होंने अपने जीवन काल में वातावरण में परिवर्तन के कारण विशेष प्रकार के लक्षण को उपार्जित किया हो, जब ऐसे प्राणी आपस में संकरण करते हैं तो उनकी संतान में वही विशेषताएं पाई जाती है जो उसके पेरेंट्स में भी होती है, ठीक है, और एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में ट्रांसफॉर्म होगा। तो जो है उसके पेरेंट्स में जो गुण है अगर वो चेंज हो गया है तो पेरेंट्स में अगर वो गुण चेंज हो गया है तो उसके बच्चे में भी डेफिनेटली चेंज होगा और पीढ़ी दर पीढ़ी जो इसमें चलते हुए इसमें जाते हैं। तो देखो अब उसके बाद देखो यहाँ पर विलगत या आइसोलेशन, यदि मनुष्य के बीच पर्याप्त दूरी नहीं होती है तब संकरण द्वारा उत्पन्न लक्षणों में वे लक्षण सम, वे लक्षण समाप्त हो जाते हैं जिनके द्वारा विभिन्न राष्ट्रों के लोगों के भेद जो स्थापित किया गया है या स्थापित किया जा सकता है। जैसे कि अलग अलग देश है तो अलग अलग देशों के लोग जो है उसकी जो कलर हो गया, हाइट हो गया, सारे चीज़ जो है अलग अलग इसमें जो है पाया जाता है। तो कारण क्या है उसमें जो है आइसोलेशन इसमें करते हैं। और क्लाइमेटिक चेंज है, अलग अलग जो एरियाज है वहाँ का अलग अलग जो है क्लाइमेट रहेगा। पूरे पृथ्वी पर तो एक जैसा क्लाइमेट इसमें नहीं हो सकता, तो अलग अलग इसमें रहते हैं। अब देखेंगे इसमें लैमार्कवाद के सिद्धांत के प्रमाण, भाई एविडेंस के बिना तो कुछ नहीं हो सकता, तो एविडेंस भी इसमें है। क्या देखते हैं यहाँ पर, देखो यहाँ पर लिखे हैं अफ्रीकी जिराफ को उदाहरण इसमें जो है वो लिया गया है। तो देखो यहाँ पर लिखे है, पहले इसमें देखते हैं, यह अफ्रीका के रेगिस्तान में रहता है, ठीक है, अफ्रीका के रेगिस्तान में रहता है तथा ऊंचे ऊंचे वृक्षों की पत्तियों को खाकर जीवन निर्वाह करता है, जिसके कारण उसकी टांगे व गर्दन जो है लंबी होती गई। लैमार्क के अनुसार अफ्रीका में रेगिस्तान नहीं था, तब जो है घास फूस एवं अन्य वनस्पतियां भूमि पर जो है बहुतायत से थी, ठीक है, बहुतायत से थी। और तब इन जिराफों के पूर्वजों की टांगें जो है वो टांगों तथा गर्दन छोटी और सामान्य थी। बाद में प्रदेश में जलवायु जो है धीरे धीरे बदलता गया और रेगिस्तान का विस्तार होता गया, जिसमें भूमि में घास फूस एवं वनस्पतियाँ समाप्त हो गई और वृक्ष ही शेष इसमें रह गए और और इसमें पत्ते केवल वृक्ष के ऊपरी भागों पर ही बची थी, जिसके कारण इसके पूर्वजों के समान भोजन की आवश्यकता उत्पन्न हो गई और अतः ऊंची पत्तियों तक पहुंचने के लिए इसके पूर्वजों जिराफ ने अपनी अगली टांग और गर्दन को अधिकाधिक उपयोग इसमें होने लगा और जिससे उसकी अगली टांगे और गर्दन जो है धीरे धीरे लंबी हो गई और उनका उपार्जित लक्षण बना, जो कि पीढ़ी दर पीढ़ी वंशानुगत होकर जो है वर्तमान जिराफ जाति की उत्पत्ति का स्थायी लक्षण बना हुआ है। तो जैसे आप इसमें से देख पाना है, पहले जो जिराफ हमारे पास हुआ करता था एक लोमड़ी के आकार का हुआ करते थे कि लोमड़ी का आकार किस तरह से होते थे, तो अफ्रीका जो है पहले वहाँ पर जो घास फूस पहले पहले वहाँ पर रेगिस्तान नहीं कर मैदान हुआ करता था, तो वहाँ पर छोटे छोटे घास हो, होते थे, तो घास को खाकर वो जो है अपना दिनचर्या को निकाल लेते हैं, क्योंकि घास जो है वो ज़मीन में ही रहेगा और ज़्यादा ऊंचे तक नहीं रहेंगे। फिर धीरे धीरे जो है रेगिस्तान वहाँ पर बनना, मतलब जो घास है वो ख़त्म होना शुरू हुआ और जो घास है वो पेड़ का जो है रूप लेना शुरू किए, पेड़ का रूप लेना शुरू हुए, तो धीरे धीरे पेड़ भी इसमें बढ़ने लगा, तो उसको खाने के लिए क्या करने लगेगा भाई, वो पेड़ में रहेगा तो पेड़ की जो है पत्तियाँ ऊपर की तरफ इसमें लगता है, तो अपने जिराफ जो है वो क्या करने लगा, अपना जो अगला पैर है और अपना जो गर्दन है उसको थोड़ा सा ज़्यादा खींचने लगे, ज़्यादा तानने लगे, जिसके कारण से जो है उसका जो अगला गर्दन है धीरे धीरे देखो यहाँ पर और आया, पेड़ जैसे जैसे बड़े हुए इसका जो अगला गर्दन और अगला पैर भी इसमें बड़ा हुआ, पेड़ ऐसे बड़े हुए तो इसका अगला गर् अगला पैर और इसका अगला गर्दन भी इसके बड़े हो गए। इस तरह से इसमें जो है जिराफ की उत्पत्ति इसका हुआ है। क्यों हुआ? उपार्जित लक्षणों की वंशागति के कारण हुआ। पहले कैसे थे देखो यहाँ पर एक लोमड़ी का आकृति के तो हुआ करते, जैसे जैसे एटमॉस्फेयर चेंज होने होने लगा, पर्यावरण चेंज हुआ, ये भी अपने आप को जो है धीरे धीरे चेंज करने लगा। और जब इसमें परिवर्तन पूरी तरह से ये जो है होगा, यहाँ पर जब इसका परिवर्तन पूरी तरह से हो गया, ये देखो अभी का ये परिवर्तित रूप है और पहले का देख सकते हैं आप इसमें, ये इसका पेरेंट है और ये इसका बच्चा है। तो ये पेरेंट कैसा था, छोटा था, इसका जो बच्चे बड़े हैं, तो ये जो है वो क्या है होने लगा, पूरी तरह से अपने लक्षण को जो है वो धारण कर लिया, नया लक्षण को, नया कैरेक्टर किसने धारण कर लिया, और यही जो है वो अब अगला जो पीढ़ी आ रहा है सेम इसी के जैसे वो जो उत्पन्न होते हैं। ठीक है, ये जो है स्थायी हो गया, इसका जो लक्षण है वो स्थायी हो गया है। अब देखो सर्पों का उदाहरण भी है इसमें, तो सर्पों का उदाहरण जो है घास फूस में उधर वो पहले जो है वो चलते थे, जिसके कारण से जो है उसके पैर, उसमें भी पैर हुआ करते थे और वो दौड़ते थे वो भाई, दौड़ने घास फूस वगैरह जो होते थे उसमें वो दौड़ते थे। ठीक है, लेकिन जो है धीरे धीरे उसका जो टांगे जो है वो बेकार होने लगे और वो जो है वो कहाँ पर रहने लगे थे, अंदर की तरफ जो है सीधा सा वो बिल वगैरह में रहने स्टार्ट कर दिए, जिसके कारण से वो जो है वो पूरी तरह से उसमें खत्म हो गया उसका जो है टांग। उस तरह से आपका मोल्स हो गया, तो क्योंकि जमीन के अंदर जो है भूमिगत स्थानों पर जीवन व्यतीत करते नहीं कारण इसका जो नेत्र है वो हर्षित हो गया, नेत्र भी इसका गायब हो गया। और उस तरह से मनुष्य में बाह्य कर्ण है ना, बाह्य कर्ण पल्लव यानी कि एक्सटर्नल पिन्ना जो है जिसमें बाले वगैरह आप लोग पहनते हो, है ना, तो एक्सटर्नल पिन्ना की पेशियाँ जो है हार्षित हो गई, जो कि खरगोश और जो है इसमें कैटल्स एवं डॉग्स, हाथी आदि प्राणियों में कर्ण पल्लव की पेशियाँ क्रियाशील एवं अधिक विकसित होती है, क्योंकि वह प्राणी जंगल में रहते हैं और इसमें जो है एक्सटर्नल पिन्ना जो रहते हैं इसके द्वारा जो है चारों ओर से वातावरण में ध्वनि को जो है एकत्रित करते हैं, है ना। और यदि किसी जो है शत्रु की उपस्थिति होती है तो दूरी को ज्ञात कर लिया जाता है, तो हमें जो है वो रिड्यूस हो गया है। उस तरह से पक्षियों में भी आपका देखने लगा है, जली जो पक्षियों जैसे कि आपका डक हो गया तो इसमें जो पैर के उंगलियों के बीच जो है इसमें वेब बन गया है, जाल की उत्पत्ति इसमें जो है वो हो गया है, ठीक है। तो ये सारे चीज़ों को इसमें पूरा वो लक्षण इसमें आपको शो वो होता है, ठीक। अब देखो यहाँ पर जो है इसमें प्रयोग और लिखा है हमने, देखो चूहों का जो है मेडुल्स का प्रयोग यानी कि मेडुगल, तो देखो यहाँ पर लिखा है इसमें चूहों ने मेडुगल सन 1938 ने चूहों में 45 पीढ़ियों तक एक ही रास्ते में जाने की जो है ट्रेनिंग दी। 45 साल तक उन्होंने एक ही रास्ते में जाने की ट्रेनिंग दी और उन्हें सिखाने में उन्हें काफ़ी मेहनत करनी पड़ी, परंतु बाद में धीरे धीरे जो है पीढ़ी दर पीढ़ी इनकी जो है ज़रूरत जो है कम होने लगी। सिखाने की उसकी जो क्षमता है वो कम होने लगी, मतलब उसको सिखाने की आवश्यकताएं हमको ज़्यादा नहीं पड़ा, वो धीरे धीरे जो है वंशानुगत हो गए, वो उसको समझ गए कि हमको ऐसे ही इसमें यहाँ पर जाना है, ठीक है। बहुत सारे इसमें जो है इसका एग्जाम्पल है, तो इतने एग्जाम्पल को मैं आपको नहीं देता हूँ फालतू पकाने के लिए, तो बहुत सारे इसका जो है वो एग्जाम्पल इसका हमारे पास होते हैं। अब देखते हैं लैमार्कवाद की जो है आलोचना। भाई कोई आप थ्योरी देते हैं तो कुछ आलोचक भी होते हैं, जो कि क्या आलोचना दी है यहाँ पर हम इसमें समझते हैं, कुछ ना कुछ तो इसमें खामियां रहा होगा। तो देखते हैं अनेक वैज्ञानिकों ने अपने प्रयोगों के आधार पर जो है लैमार्कवाद की कड़ी आलोचना की। जर्मन के जो है विजमैन सन अठारह सौ बयानवे बीस पीढ़ियों तक चूहों में जो है पूंछ काटते रहे, परंतु उन्हें कभी भी नई पीढ़ी में पूंछ रही चूहे प्राप्त नहीं हुआ। भाई हमने अभी तक पढ़े उपार्जित लक्षणों की वंशागति की, अगर हम चूहे का जो पूंछ है उसको काटते जा रहे हैं काटते जा रहे हैं तो एक पीढ़ी तो ऐसा आना चाहिए जिसमें वो चूहे जो है बिना पूंछ कर रहे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, चूहे बार बार उग जाते थे, ठीक है। उसी तरह से देखो यहाँ पर प्रतिदिन दाढ़ी बनाने पर भी दाढ़ी जो है विहीन पुत्र पैदा नहीं होता है। हमारे पेरेंट्स जो है कितने दाढ़ी बनाए हैं हर रोज उसमें सेविंग किए, फिर भी जो है हमें वो दाढ़ी जो बियर्ड्स जो है वो आया, तो इसको तो नहीं आना चाहिए था, विलुप्त हो जाना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, है ना। और उस तरह से जो है पहलवान का पुत्र जो है पहलवान नहीं होता, वरना जो है डॉक्टर का पुत्र डॉक्टर होता, इंजीनियर का पुत्र इंजीनियर होता, राष्ट्रपति का पुत्र जो है राष्ट्रपति होता, तो ऐसा थोड़ी ना होगा, है ना। देखो यहाँ से चीन देश में रहने वाली स्त्रियां जो है लोहे के जूते पहनती है जिससे उसके पैरों जो है वो छोटा रख सके, लेकिन जन्म के समय लड़कियों के पैर जो है समान आकार के होते हैं, आकृति के उसमें जो है होते हैं। और किस इसी प्रकार पिता ने युद्ध में जो जख्म उपार्जित किए हैं वह संतति में कभी नहीं जाता, है ना। और एक शिशु उसी भाषा को समझता है जो उसके माता पिता जो है उसको समझाते हैं या सिखाते हैं, लेकिन वो उसको उपार्जित नहीं करता है, उसको पहले से जो है वो नहीं सीख कर आता है। अगर कोई व्यक्ति इंग्लैंड में रहता है तो इंग्लैंड में रहने के बाद जो है उसके पेरेंट्स इंग्लैंड में रहते हैं, अब उसके बाद जो है वो अगर भारत आ गए उसके बच्चे आने के बाद तो वो जो है वो इंग्लैंड, वो जो इंग्लिश नहीं बोलेगा, वो जो है क्या बोलेगा, हिंदी बोलेगा या जो भी उसका लैंग्वेज वो बोलेगा। अगर कोई यहाँ का जो है छत्तीसगढ़ का अमेरिका में जाकर अगर रहने लगा और वहाँ पर वो उसका हाँ, बच्चे आते हैं तो वो जो है डायरेक्टली वहाँ से इंग्लिश जो है स्टार्ट कर देगा। क्यों? क्योंकि उसको जो पेरेंट्स जो है वहाँ से बोलेंगे तो वो इसी को सीखेगा, ना कि वो हिंदी को सीखेगा। ठीक है, हिंदी बोलेंगे तो हिंदी सीखेगा। फिर उसके बोला है वीजमैन को देखते हैं यहाँ पर। वीजमैन ने जो है जर्म प्लाज्मा एवं जो है सोमैटिक लक्षणों के आधार पर परिवर्तनों में विभिन्नता जो इसमें पाई जाती है, दर्शाई जाती है। इस वैज्ञानिक वैज्ञानिक ने दर्शाया कि जीव के जीवन अवधि में जो दैहिक परिवर्तन उपार्जित किए हैं वही इसमें जो है वो वंशागत नहीं होते हैं, लेकिन वह परिवर्तन जो कि जर्म प्लाज्म में पाए जाते हैं वो जो है वो पहुंचता है। ठीक है, तो इस तरह से इसमें जो है वो इसका जो कुछ जो थ्योरी है वो जो है गलत साबित इसमें हुआ है ना। तो अब उसके बाद हम इसमें देखेंगे न्यू lamarckism, नया लैमार्कवाद या नव लैमार्कवाद इसमें क्या बोलता है। देखो, वातावरण के प्रभाव, वातावरण के प्रभाव में जीवन, जीवन रीतियों तथा स्वभाव में परिवर्तन हो जाते हैं और इनमें शरीर में कुछ अन्य भागों में परिवर्तन होते हैं और इन परिवर्तनों में जो है कायिक या दैहिक परिवर्तन कहते हैं। तो है ना, तो कायिक या दैहिक परिवर्तन इसमें देखने को मिलता है। वीजमैन के अनुसार जो है गुणसूत्रों के जीन्स को बदल देने वाले परिवर्तन ही पीढ़ी दर पीढ़ी जो है वंशानुगत हो सकते हैं। इसको आप अंडरलाइन कर कर रखेंगे। गुणसूत्रों में जो परिवर्तन होगा वही जो है पीढ़ी दर पीढ़ी इसमें होगा। यह जो है अनुवांशिक परिवर्तन या जेनेटिक चेंजेस कहते हैं। और कुछ वैज्ञानिक ने लैमार्कवाद के सिद्धांत को ही नया रूप दिया, जिसको जो है नव लैमार्कवाद कहते हैं। नव लैमार्कवाद के अंतर्गत बताया गया कि वातावरण में प्रभाव के प्रभाव से जीवों के शरीर में कुछ ऐसे भौतिक या रासायनिक परिवर्तन हो जाते हैं जो जनन द्रव्य के जीन्स को प्रभावित करते हैं और ऐसे उपार्जित लक्षण ही वंशागत होकर होकर जो है संतानों में जाते हैं। और उदाहरण के लिए जो इसमें लिखा है यहाँ पर जो देखो, टावर ने दिया, ने दिखाया कि आलू पीटल, ठीक है, आलू पीटल नामक कीट की युवा प्रस्थिति, प्रवस्थाओं की अधिक ताप एवं जो है कम ताप में रखें, इनमें से कुछ ऐसे इकाई परिवर्तन हो जाते हैं जो कि आपका जर्म प्लाज्म में जीन्स को जो है प्रवाहित करके अगली पीढ़ी में प्रदर्शित वो हो जाते हैं। और कुछ वैज्ञानिकों ने जो है आपका आ, क्या है कॉस्मिक रेस है ना और एक्स रे के जो है जीवों में कृत्रिम कायिक परिवर्तन जो है किए तथा इसमें देखा गया कि जीन में भी इसमें वंशानुगत होते हैं। ठीक है, तो इसमें अगर आप चेंज करते हैं तो जेनेटिक रूप से अगर वो चेंज होता है तो वही इसमें जो वंशानुगत होते हैं, या जनन प्लाज्मा में इसका जो है अगर वो परिवर्तन होता है तही तभी वो जो है वंशानुगत हो पाते हैं, अन्यथा वो नहीं हो पाएगा। तो I hope आज का जो हमारा वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो देखते रहो हमारे यूट्यूब।